वेलकम तू माच चैनल एबी रॉक्स चीम्स यहाँ पर ब्रैजिलियन सिरियलीक का माच हो रहा है क्रुजैरियो वॉसिस ग्रैमियो की बीच साधे पांच बजे बात करें मेरा टेलीग्राम चैनल लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओ फटाफर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड जॉइन हो जो साही तो कर सकती है टीम और ग्रैमियो की बात करें तो को ग्रैमियो तो एक नाम है हम ग्रैमियो को नाम से जानते क्योंकि मैंने ए टीम कहीं बार टॉप 10 टॉप 5 के अंदर बहुत साल रही है हर सीजन ही इनका होता है मतलब ऐसा कहूंगा मैं लेकिन एंड में आके थोड़ा पीछे हो जाते हैं लेकिन इस बार क्या होगा कि शुरू में ही थोड़ा पीछे हैं अब आगे जागे देखते हैं शायद आगे बढ़ें ठीक है क्योंकि यह दोनों एक ऐसी टीम में है जो लीड कर सकती मुझे ऐसा लग रहा है मतलब यह अभी अभी दोनों नीचे हैं ले फिर जब यह इंजड हुआ तो इन्होंने उसकी जगह पर अन्य खिलानी को खिला लेकिन आपको बता दू कि इनका प्राइमरी ऑप्शन जो एन था जो वो भी इंजड हो गया तो अब यह डियास को भेज रहे हैं डियास कभी भी आपको गेम में दिख सकता है लेकिन मेरी जॉर्च पर है मैं अभी भी चाहता हूं कि जॉर्च खेले के जॉर्च के खेलने पर बहुत कुछ डिपेंड है जॉर्च खेले का तो यह लीग यह टीम और आगे जाएगी लीग में क्योंकि मेरे को वैरोन पर एक्सपेक्टेशन नहीं है मुझे डियास पर तो एक भी पै देने मैच नहीं कहला इसने 11 अगस्त के बाद बहुत मैच खेले हैं अगर मैं आपको चलो मैं आपसे पुरानी बात नहीं करता हूं इसी महीने की नमंबर के महीने में इसने अभी पिछले मैच में एक गोल किया था सेकिंड लास मैच में अब बोलो क्योंकि यह बंदा खेलता है तो वैरी गुड सोटल टो नहीं खेलता फिर तो मैं किसी प्लेयर के साथ नहीं जाओंगा मेरा मेरा प्राइमरी ऑप्शन सोटल टो है मिड फिल्डिंग की बात करें दिन एम परेरा एम परेरा जो की शुरू से इसको मैंने देखा था प्रिमियर लीग में उसके बैरिल फ्लॉप चल रहा है हाँ अगर कोई प्लेयर नहीं खेलता मान लीजिए रोमेरो या परेरा में से तो बैरिल को लिना पड़ेगा लेकिन अभी मेरी नजर में उनली रोमेरो पे है उसके बाद बात करें ग्रैमियों की तो वो है एफ क्रिस्टाल्डो के बाद वीला स फुटेडो के साथ जरूर जाना ठीक है फुटेडो के बाद अचली मैंना मार्शेलो एंड इवाल्डो का बहुत एक फैन हूँ लेकिन इवाल्डो के बेकार गेमप्ले से और मार्शेलो के ना खेलने के कारण मुझे ऑपोजिशन टीम पे भी थोड़ा बहुत मतलब एक प फॉम में निया बट फिर भी और अगला है हमारा एम शेवियर अगर खेलता है तो ठीक है शेवियर के बाद भी हम प्लेयर ले नहीं सकते क्योंकि हमने मैनुल को लिए अगर मैनुल ना खेले तो इसको निकाल कर सी आर्यू टीम का फोर्थ डिफेंडर उठा लेना आपने न इस कैप्टर ने डेट वस उपोजिशन्स टीम का ब्रैथ वेट यह मेरी टीम है मैं कहरों परेदा ना कुछ जादा ना करे एक आध गोल जॉर्च कर जाए इसकी एक असिस्ट भी आजे तो चलेगा मेरे लिए मेरे को लालश नहीं है मुझे असली लालश यह कि सिरफ एक ग झालश नहीं है